नमस्कार स्वागत है आपका व्याग दुनिया समाचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी ख़बरों की योग से साधेंगे सारी दुनिया मोदी प्रधान मंत्री नरेंड मोदी ने अंतराष्ट्रिय योग दिवस के अफसर पर योग को जीवन शेली का हिस्सा बनाने का आवान करते हुए कहा कि योग शारीरिक आध्यात्मिक और सामाजिक छेतना का माध्यम है जिसके जरिये हम देश दुनिया सब को साधेंगे चंडिगर के कैपिटॉल कॉंपलेक्स में मोदी ने तूसरे अंतराष्ट्रे योग दिवस समारो की शरवात की चहां लगभग 30,000 लोगों ने उनके साथ योग किया प्रधान मंतरी मोदी ने कहा कि योग धार्मिक कर्मकांड नहीं है ये मन को शांती और शरीर को स्वस्त बनाने का एक विज्ञान है जो शरीर, मन और बुद्धी को संतुलित कर शरीर को गतिवान और मन को स्थिर बनाता है ये अनुशासित जीवन जीने का तरीका सिखाता ह उन्होंने कहा कि योग एक ऐसा स्वास्त बीमा है जो बिना खर्च किये ही आपको निरोग और दीरघायू प्रदान करता है अमेरिकी सीनेट में गिरा शस्त्र नियंतरन का प्रस्ताव ओर्लेंडो में हुए जन सनहार के बाद अमेरिका में शस्त्र नियंतरन के प्रयासों को करारा जटका लगा है अमेरीकी सीनेट में शस्त्र नियंतरन के प्रस्ताफ गिर गए हैं इनमें एक प्रस्ताव ये भी था कि किसी एक व्यक्ति को बंदूग बेचे जाने से पहले उसकी प्रष्ट भूमी की जाच को व्यापक बनाया चाये। सदन में चार संशोधन लाए गए। इनमें से दो डेमोक्रेटिक थे और दो रिपब्लिकन। इन पर मतिदान हुआ चारों ही प्रस्ताव सीनेट में आगे बढ़ाये जाने के लिए जरूरी नियूंतम साट वोट हासिल करने की अनिवार्याता को पूरा नहीं कर पाए। इन संशोधनों को पिछले सब्ताह सीनेटर क्रिस मर्फी के 15 घंटे के लंबे भाचन के बाद गती मिली थी। इस भाचन में उन्होंने फ्लोरिडा के समलेंगे क्लग पर हुए हमले में 49 लोगों के मारे जाने के प्रश्ट भूमी में सामाने समझ के तहट शेस्त्र नियंतरन के लिए जोर दिया था। इसके पक्ष में सिर्फ 44 और विपक्ष में 56 वोड पड़े। विकारी की उनकी लड़ाई मेरे खिलाफ है। विवड़ देए नही है।